दोस्तों फानले यहां पे OnePlus Pad Go launch हो गया है इसमें सबसे अच्छी चीजें यह हैं कि OnePlus Pad Go tablet का brand ने दो storage options में launch किया है जिसमें 8GB RAM है और 256GB का storage है और 128GB का भी storage है आठ जीबी वाले में मनें बता है कि ना 128GB का storage है जिसकी price आपको लगबग 22,000 रुपे के आसपास में है अब वहाँ पर जो Wi-Fi के सब स्रीफ है जो केवल Wi-Fi वहाँ बे 20,000 रुपे के आसपास में है अगर 256GB का storage की बात कर लें तो LTI Wi-Fi connectivity के साथ 24,000 रुपे के आसपास में है यह केवल Wi-Fi connectivity के शाथ options में आ रहे हैं और अगर वहीं पे color options की बात करें तो OnePlus Pad Go केवल 10 mint color में आता है हलाकि tablet को आने में 12 अक्तूबर मतलब की एक हफते बाद नहीं तो आप 3-4 दिन के बाद OnePlus Pad Go केवल 10 mint color में ही आएगा और जो की दोपर 12 बाज़ तक यह Amazon इंडिया पर pre-order के लिए भी हो सकते हैं और अब pre-order offer के लिए रूप में यूजस में 1399 रुपे के और फोलियो कबर भी मिलेगा इसके लामा OnePlus Go की सेल 20 अक्टूबर दोपर 12 बज़े से शुरू हो जाएगी अब यहां पे अगर मैं बात कर लूँ डिस्प्ले से लेकर तो डिस्प्ले यहां सब्सक्राइब 2408 पिक्सल्स का रिजुलेशन वाला 11.35 इंचिस का LCD डिस्प्ले है ल्टी पीसी डिस्प्ले है इसमें 90 हर्टेज का रिफ्रेश रेट है 180 का टच हर्टेज सेंप्लिंग का रेट है 400 निट्स ब्राइटनेस मिलती है वन प्लस पैड गो पर्फॉर्मेंस के लिए मेडिया टेक हिलियो जी 99 चिपसर के साथ है और डेटा स्टोर करने के लिए इसमें 8GB LPDDR 4X RAM प्लेस 256GB तक स्टोरेज है UFS 2.2 स्टोरेज को कार्ड की मदद से 1 TV तक बढ़ा सकते हैं अब यहाँ अगर हम कैमरे के बात करें तो कैमरे की फीचर्स की इसमें EIS सपोर्ट के साथ 8MP का रियर कैमरा और सिल्फी वीडियो कॉलिंग के लिए 8MP का फ्रंट कैमरा है अब यह हो गया बैटरी का तो बैटरी सिस्टम की बात करें तो टैबलेट में Android 13 पर है और जो की Oxygen OS 13 2.0 कर रहा है अब अब अधर फीचर की बात कर लें तो इसमें एक तो हो जाता है Bluetooth V5.2 USB Type-C Wi-Fi 2.0 GHz Band Face on Lock Geometric Sensor, LED Sensor और Acceleration Sensor जैसे options मिलते हैं प्राइस मैंने आपको बता दिया है डिस्प्रेय का डिजाइन आप दोगों के सामने है यह वनप्लस गो एडिशन काफी पॉपलर रहा हुआ है जो कि यह फटा फट करके लॉंच भी कर दिया है मैंने आपको बता है फिर से बता दूँ कि 12 अक्टूबर से प्री ओडर हो ज